कि अगर आप देख रहे हैं तो मेक शुर कि आप सब्सक्राइब कर लें चानल को और आने वाली वीडियो था कि आपको टाइम पर मिल सकें बेल आइकन को हिट कर दें तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह वीडियो है सेम टॉपिक पर है क्योंकि मैंने उस टॉप कभी कभी हम प्लान भी नहीं कर रहे होते हैं फिर भी हमें लगता है डर कि यार लब हमारे साथ यह प्रॉब्लम तो नहीं हो गई सुरी तो सबके साथ मैं सटार्ट करती है of EEG धवलक हर महिने होता है या नहीं होता है तो आप यह उप्राप्टिम है कि अस उसहलं होता है यह साइज उस साइज का नहीं होता है या फिर नाइंटीन अमम तक होला, जोए- नाइटीन से ट्वइंटीवन तक के बीच में होता है उससे छोटा है तो वह राक्चर नहीं होगा और सब्सक्राइब होगा और कर्दीन में ठीक है तो यह लिए इस बारे में बात कि हर महिने होता है और नहीं होता तो सब आप मैं यही कहूँगी कि डॉक्टर के पास आने से पहले आप अपने आप पर ध्यान दिजिए अपनी बॉडी में हल चल जो हो रही है माइनर भी उसी इसको नोटिस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हां भी मेरी बॉडी में क्या हो रहा है फिलहाल ठीक है जहां तक मैंने नोटिस किया है नाइन अमन जब आगर आप मान लीजिए आपका फर्स्ट को पीरिडेट स्टार्ट हुआ है तो फर्स से लेकर आप नौवे दिन तक काउंट करें नौवे से फिर पंद्रा पंद्रा से फिर दो दिन तीन दिन गाप करके या फिर जब आप 21 डिर तक पहुंसते हैं तब आपको आप हमेशा ध्यान देना कि आपके साथ एक चेंज होता है अगर आपने नहीं नोटिस किया है तो इस महीं नोटिस करना कि आपके लोवर एब्डुमिन में लेफ्ट या राइट में पेन होना हलका से शुरू होता है और वो इस तरह का होता है कि हम उसे बरदाश कर सकते हैं हम सोचते हैं कि यह ऐसी हो रहा है ठीक हो जाएगा अपने आप इस तरह का पेन होता है और आपकी जो breast है आपको heavy feel कराएंगे तो उस time आपको पता चल जाएगा कि हाँ हमारा जो egg है वो अब rapture हो गया है तो हमारी body क्या react कर रहे है यह आपको समझना पड़ेगा कि कब क्या हो रहा है क्योंकि हमारी body हमेशा आपको एक sign देती है कि कुछ गड़बर है या कुछ हो रहा है तो आपको कभी कुछ नहीं होगा दूसरा अगर आपके साथ ही problem है size की तो इसका यही एक solution है कि LC के बीज आते हैं आप उनको powder में convert करके रोज एक चमच खाईए और trifla का powder आता है वो खाईए देन उसके बाद आप folics जो दवाईयां होती हैं वो खाना शुरू कर दीजिए दूद अपनी diet में हमिशा ले लिजिए कि जब भी आप रात को dinner करें तो एक घंटे बाद दूद लें दूद पीना एक glass जरूरी है सब के लिए क्योंकि यह हम अपनी life में भूल जाते हैं कि खासकर लड़कियों के साथ ऐसा होता है कि परिवार में अगर सब है तो सब को दे देंगी और सब का खयाल हो जाएगा उनको कि हां भही किसको क्या चीए बट अपने लिए भूल जाती है तो यह चीज़ छोड़ दिजिए अपनी diet में हमेशा एक glass दूद रखिए ताकि अपने आपको आप ठीक रख सकें अपनी health को maintain करिए अच्छा diet हो अच्छा खाना खाएं जंक फूट छोड़ दिजिए है न क्यूंकि आज कल के खाने में कोई फायदा नहीं है जंक फूट में कभी-कभी चलता है बट ट्राय करिए कि इग्नोर करें और सबजियां खाएं हरी-हरी यही कह सकती हो मैं तो बस यही था आज के लिए कि आपको अपने आपको जानना है कि क्या ठीक है और एक सवाल था कि मतलब अगर हमको एक दिन पीरड होता है तो क्या मारी बॉड़ी में एग नहीं बनेगा इसा नहीं है यह सबकी बॉड़ी पर डिपेंड करता है कि आपको एक दिन हो रहा है तीन दिन हो रहा है यह पांस दिन यह माक्सिमम साथ दिन भी होता है मैंने सुना है बट ऐसा नहीं है कि अगर आपको एक दिन है तो नहीं होगा क्योंकि यह नॉमल है बस हाँ बसरते यह कि आपको हर महीने पीरेड आना चाहिए पीरेड स्किप नहीं होना चाहिए अगर पीरेड स्किप हुआ देन आपके साथ प्रॉब्लम स्टार्ट हो सकती है और आपको अगर पेट में ज्यादा दर्द होता है उस टाइम पे तो दबाई तब तक मत लीजे जब तक वह क्योंकि उस टाइब का पेइन उस टाइम पे नहीं होता है प्रॉब्लम होती है थोड़ा सा लगता है कि हाँ पेट में दर्द हो रहा है बट उसको बरदाश कीजिए थोड़ा सा लाइक ऐसा नहीं कि आप बिलकुर आपकी जान निकल रही और दवा नहीं खाए फिर आप ड लोग खाहा है कि एड़ा उसके नहीं कितो हैं है टाइस को रहा है बटॉट है आपकी जान नहीं कि भॉड़ाम थेस्टी किए बट्वाला आपकी जान घरे आपकी खाए बहा है जान आपकी जान